आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA third semester के हिंदी गद्य के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। जो भी छात्र हमारे एमसीक्यू टाइप की परीक्षा देने वाले हैं, यानी कि बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जहां पर जो प्रश्न हैं, ठीक है, हिंदी के वो ऑब्जेक्टिव आते हैं, ठीक है। जैसे कि दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी, जिसको ddu के नाम पे जानते हैं, इसमें सारे जो पेपर होते हैं वो एमसीक्यू टाइप यानी कि objective question आते हैं, ठीक है। और बहुत सारी जो भारत की यूनिवर्सिटी है जहाँ पर जो माइनर वाला सब्जेक्ट होता है, ठीक है, वो आपका एमसीक्यू टाइप यानी कि objective होता है। तो ये भारत के सभी विश्वविद्यालय के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, जहां पर आपकी परीक्षा चाहे मेजर हो चाहे माइनर हो, ठीक है, सभी के लिए महत्वपूर्ण है। खास करके जो हमारे ddu वाले हैं उनके लिए तो स्पेशल है, क्योंकि भैया उनका सब्जेक्ट ही सारे एमसीक्यू आएंगे। बाकी सभी छात्र जहां पर माइनर पेपर होने वाला है हिंदी गद्य का, क्योंकि माइनर तो objective आता है, तो उसी से संबंधित क्वेश्चन होंगे। तो ध्यान से वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम बताइए। इसी प्रकार प्रश्न आएंगे, ध्यान से सुन लीजिए, मेजर माइनर दोनों वाले छात्र, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, जो आपको सही उत्तर रहेगा उसको आपको कमेंट में बताना। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम है इन ऑप्शनों में से चिंतामणि, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है भैया आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ? तो बहुत ही पॉपुलर कवि और लेखक हैं और इनके जन्म के बारे में बहुत सारे अलग अलग मतभेद भी हैं, लेकिन इनका जो जन्म है वो 1907 ईस्वी को हुआ था। इस बात को ध्यान रखेंगे, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जो जन्म है 1907 ईस्वी को हुआ था। ओके, अगला प्रश्न है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी किस युग के निबंधकार हैं? भैया जन्म तो आपने जान लिया, लेकिन ये किस युग के निबंधकार यानी किस युग के कवि हैं, एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हैं शुक्लोत्तर युग के, ठीक है, ध्यान रखेंगे, शुक्लोत्तर युग के ये प्रमुख निबंधकार हैं, ध्यान रखेंगे। घ नंबर सही उत्तर होगा, यानी लास्ट वाला। अगला प्रश्न है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का मूल नाम क्या था, यानी कि इनका जो पहले का नाम था वो क्या था, ठीक है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे। तो इनका मूल नाम था बैजनाथ द्विवेदी, याद रखेंगे, कई बार आ चुका है। अगला प्रश्न है कि मैं संस्कृत को किसी देश, मैं संस्कृति, ठीक है, या फिर आप लोग कह सकते हैं कल्चर, ठीक है, को किस देश, ठीक है, विशेष या जाति विशेष की मौलिकता नहीं मानता है। मेरे विचार के सारे संसार के मनुष्यों के एक सामान्य मानव संस्कृत, ठीक है, संस्कृत हो सकती है। ये कथन किसका, मतलब एक ये पंक्ति या सेंटेंस या जो लाइन कही गई वो किस कवि के द्वारा की गई। तो यहाँ पर बहुत सारे कवियों के नाम है, इसमें सही उत्तर हो जाएगा। ये जो पंक्ति है, ये जो लाइन है, ये आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा कही गई, खा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के पिता का क्या नाम था, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। इनके जीवन परिचय से संबंधित सारी क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें अभी अभी, ठीक है, अभी अन्य भी क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो इनके पिता का नाम था अनमोल द्विवेदी। और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जो मृत्यु हुई थी, यानी कि देहावसान या फिर आप लोग जो बोलते हैं निधन, ठीक है, तो कब हुई थी, तो उन्नीस में, ठीक है, उन्नीस सौ उन्यासी में इनकी मृत्यु हुई थी, देहावसान हुआ था। अगला प्रश्न है कि अशोक के फूल निबंध की रचना कब हुई? एक प्रमुख निबंध है, ठीक है, जिसका नाम है अशोक के फूल, अशोक के फूल, जो कि आपके B A third year, B A third semester के हिंदी गद्य का जो पेपर है उसमें ये सिलेबस है, ठीक है, निबंध अशोक के फूल, वहीं से क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का नंबर, ठीक है, 1948 में इस रचना रची गई थी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भारतीय साहित्य और संस्कृत में किसका महत्व बताया है, ठीक है, अशोक के फूल का, गूलर के फूल का, किसके फूल का, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। उन्होंने अशोक के फूल की भैया रचना ही की है, तो भैया सिंपल सा कि उत्तर ही होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्राचीन भारतीय संस्कृत पर प्रकाश डालते हुए द्विवेदी जी ने किस पर प्रहार किया था? ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न ये है, ठीक है, आपके एग्जाम के लिए। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा, हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, का नंबर, ठीक है। इन्होंने धार्मिक अंधविश्वासों एवं दुराचारणी पर अपना पूरा, ठीक है, प्रहार डाला कि धर्म को लेकर अंधविश्वास जो लोग फैला रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, उन पर प्रहार डाला, ठीक है, एक तरीके से बोल सकते हैं कि उनके खिलाफ आवाज़ उठाई, ठीक है। अगला प्रश्न है कि द्विवेदी, द्विवेदी जी किस संस्कृत के अत्यंतम पुजारी माने जाते हैं? तो सिंपल सा उत्तर इसका लिखेंगे भारतीय। अगला कि श्री विद्यानिवास किसकी परंपरा के निबंधकार हैं, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रमुख कवि और लेखक विद्यानिवास जी, ठीक है, किसकी परंपरा के निबंधकार हैं? तो ध्यान रखेंगे, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के, ठीक है। अगला है कि छितवन की छां नामक निबंध का जो प्रकाशन है, जो मार्केट में आई, लोग जाने इसके बारे में, वो किस सन में आई थी, ठीक है, तो सन का नाम है, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मिश्र जी का जन्म कहाँ हुआ था, ठीक है, तो हमारे जो प्रमुख कवि हैं जिनका नाम है, ये पहला वाला प्रश्न ये कह रहा है, ये वाला ध्यान से सुनेंगे कि इनका यानी कि मिश्र जी का, मिश्र जी का मतलब ये आप लोग समझ लीजिए विद्या निवास मिश्र जी, ठीक है, इन्हीं का, इनको कभी-कभी मिश्र के नाम से भी संबोधित किया गया है यहाँ पर, लेकिन कंफ्यूज मत होइएगा, इनका पूरा नाम है विद्या निवास मिश्र जी, ठीक है। तो इनका जन्म गोरखपुर जनपद में हुआ था और ये क्वेश्चन कह रहा है मिश्र का जन्म कब हुआ था, किस सन में हुआ था, तो इसका उत्तर लिखेंगे सिंपल सा, इनका जो जन्म है उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ था, खा नंबर से उत्तर होगा। अगला है कि मेरे राम का मुकुट भीग रहा है निबंध का प्रारंभ किससे होता है, तो ध्यान रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, उदासी से होता है, घ नंबर से उत्तर होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि लेखक का पुत्र और मेहमान लड़की कितने बजे रात तक नहीं वापस घर आए, ठीक है, तो ये कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं, इसलिए इसको इग्नोर ही कर दे रहे हैं, ठीक है। अगला भी इंपॉर्टेंट है इसलिए इसको भी इग्नोर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि आपके एक आपके लेसन है उसी से संबंधित क्वेश्चन, तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। ओके, ये वाला भी इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इग्नोर ही करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मोरे राम के भीजे मुकुटवा गीत के, ठीक है, स्मरण मात्र से लेखक को क्या याद आता है, ये आपको बताना, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, उसका बचपन, यानी कि उसका जो बच्चा था, मतलब बचपन, ठीक है, वो याद आता है। अगला है कि लेखक ने श्री राम की तुलना किससे की, यानी कि भगवान श्री रामचंद्र जी की तुलना किससे की है, तो ध्यान रखेंगे इन्होंने लेखक ने, यानी कि लेखक जो आपके सिलेबस में, ठीक है, एक लेखक हैं, ये तो मुझे नहीं पता कौन क्या नाम है लेखक का, लेखक का नाम हो सकता है कि विद्यानिवास मिश्र जी हो, ठीक है। तो उन्होंने रामचंद्र जी की तुलना है, ठीक है, वो पुत्र से की है, ठीक है, इसलिए सही उत्तर इसका घा हो जाएगा। फिर आज इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि लेखक के अनुसार माता कौशल्या को श्री राम का क्या भीगने की चिंता थी, तो उनको सबसे ज़्यादा जो चिंता थी, ठीक है, वो मुकुट का, ठीक है, क्योंकि मुकुट भाई मेन होता है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि लेखक के घर जो मेहमान लड़की आई थी उसका क्या नाम था, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मेहमान लड़की ने दरवाज़ा खोलने को क्या कहा तो उसकी ठीक है, अवस्था कैसी थी, तो ये भी महत्वपूर्ण है, इसको भी इग्नोर करेंगे, ठीक है। और अगला महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान देंगे इस पे, लिखा है कि मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, ये कैसा निबंध है, एक निबंध है जिसका नाम है मेरे राम का मुकुट भीग रहा है। और इस आ, मतलब कि रचना के इस निबंध निबंध के जो निबंधकार हैं, जो रचनाकार हैं, वो हैं विद्यानिवास मिश्र जी, ठीक है। तो ये किस प्रकार का निबंध है इन ऑप्शनों में से, तो ध्यान रखेंगे ये वाला व्यक्त व्यंजक निबंध है, इसलिए सही उत्तर घा हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इग्नोर ही कर दीजिए, इतना महत्वपूर्ण नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग कि कुबेर नाथ राय जी का जन्म कब हुआ था, तो कुबेर नाथ राय जी का जो जन्म है 1938 में हुआ था, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि कुबेर नाथ का पहला निबंध कौन सा है, ठीक है, इन ऑप्शनों में से, तो ध्यान रखेंगे कुबेर नाथ राय जी जो कि बहुत ही प्रमुख कवि ये भी हैं, ठीक है। तो इनका जो पहला निबंध था उसका नाम है प्रिया, ठीक है, नीलकंठी, याद रखेंगे, का नंबर सही उत्तर होगा, कई बार आ चुका है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्रेमचंद की कौन सी कहानी संग्रह अंग्रेजों में जब्त कर ली थी, ठीक है, मतलब कि प्रेमचंद की कौन सी कहानी संग्रह को जो अंग्रेज लोग थे वो जब्त कर लिए थे, मतलब कि हड़प लिए थे, एक तरीके से कह सकते हैं कि मतलब लोगों तक पहुँचे ही उससे पहले, ठीक है, प्रेमचंद ने कहानी लिखी भैया, कहानी संग्रह लिखी, उसके बाद अंग्रेजों ने उसे ले लिया कि भैया आप इसे पब्लिश नहीं करेंगे, इसको हम अपने हिसाब से मैनेज करके उसको हम यूज करेंगे, ठीक है। तो आपको बताना है कि कौन सा आ, कहानी संग्रह है वो जब्त कर ली थी, ठीक है, बताना इन ऑप्शनों में से। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ए नंबर, सोजे वतन, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि प्रेमचंद की अंतिम कहानी कौन सी मानी जाती है, तो प्रेमचंद्र जी की जो अंतिम कहानी है इनके जीवन की वो कफन है, याद रखेंगे। अगला है कि मानसरोवर किसकी कहानी का संग्रह है, तो मानसरोवर एक कहानी संग्रह है जो कि मुंशी प्रेमचंद्र जी का, याद रखेंगे। पूस की रात कहानी किस वर्ग की है, मतलब कि जो पूस की कहानी ठीक है, कहानी है जो कि हमारे प्रमुख कवि प्रेमचंद्र जी की है, और ये किस वर्ग की है ये आपको बताना है, तो ध्यान रखेंगे ये यथार्थवादी वर्ग की है, ठीक है। जबरा किस कहानी का पात्र है, ठीक है, तो जबरा जो है एक पात्र है, मान लीजिए कि इंसान होता है, ठीक है, जिसको किसी पात्र में किसी चीज़ में मतलब कि कहानी होती है, नाटक, उसमें उसमें पात्र बनाया जाता है, ठीक है, जैसे कि राजा हो गया, रंक हो गया, ठीक है, और रानी हो गए, बेटे हो गए उसके, ठीक है, प्रजा हो गई, तो इस तरह के बहुत सारे पात्र बनाए जाते हैं, ठीक है। तो उसी में ये क्वेश्चन कह रहा है कि जबरा किस कहानी का पात्र, तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ठीक है, पूस की रात जो कहानी उसी का एक पात्र है। पूस की रात कहानी किसकी है? तो सिंपल सा उत्तर आप सभी को मालूम है कि पूस की रात कहानी जो है मुंशी प्रेमचंद जी की है, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि पूस की रात कहानी का प्रमुख पात्र कौन था? ठीक है, तो पूस की रात की कहानी का प्रमुख पात्र जो था वो था हल्कू। ठीक है, पूस की रात कहानी में हल्कू का चरित्र है किस प्रकार का? ठीक है, तो वो किसान है। ठीक है, पूस की रात की कहानी में जो हल्कू है वो किसान है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि पूस की रात कहानी में हल्कू की पत्नी का क्या नाम था? तो उसकी पत्नी का नाम था, ध्यान रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, मुन्नी। ठीक है, अगला प्रश्न है कि मैं कहती हूँ तुम क्यों नहीं खेत छोड़ देते, मर मर कर काम करो, उपज हो तो बाकी दे दो, चलो छुट्टी हुई, बाकी चुकाने के लिए ही हमारा जन्म हुआ है, वक्त कथन किस कहानी का है? ठीक है, एक पंक्ति है, ये कथन है, किस कहानी में इस बात कही गई है वो आपको बताना है। तो इस कहानी के बारे में पूस की रात जो कहानी उसी में इसके बारे में कहा गया कि भैया कब तक आप खेती करते रहेंगे, हमारा जो ठीक है, कब तक हम काम करते रहेंगे, कब हमें छुट्टी मिलेगी, तो उससे संबंधित है और महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि पूस की रात के रचनाकार आप सभी जानते हैं कि मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। अगला प्रश्न है कि हिंदी की पहली कहानी की लेखिका का क्या नाम है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। हिंदी की जो पहली कहानी है, लेखक नहीं लेखिका का क्या नाम है, याद रखेंगे, जिन्होंने पहली कहानी लिखी थी उनका नाम है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, वंग महिला। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दो हज़ार तेईस चौ मतलब कि बाईस तेईस में आया था, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि जैनेन्द्र का पहला कहानी संग्रह कौन सा है इन ऑप्शनों में से? उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? फांसी। ठीक है, सी नंबर से उत्तर होगा। जैनेन्द्र जी की जो पहला कहानी संग्रह है वो है फांसी, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि फांसी कहानी संग्रह किस वर्ष प्रकाशित हुई? ठीक है, यानी कि प्रकाशन हुआ, जैसे कि मूवी रिलीज होती है, ठीक है, किसी डेट को, उसी तरह फांसी जो कहानी है वो किस वर्ष प्रकाशित हुई? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ उनतीस, यानी कि ए नंबर। जैनेन्द्र की हत्या कहानी किस वर्ष प्रकाशित हुई? जैनेन्द्र जी ने एक कहानी लिखी जिसका नाम हत्या है और वह किस वर्ष रिलीज हुई थी? वो हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में, ध्यान रखेंगे। अगला है कि जैनेन्द्र द्वारा रचित या फिर कृत सुनीता कौन सी विधा है? मतलब कि सुनीता वो निबंध है, कहानी है, आलोचना है, क्या है? ठीक है, तो सुनीता एक उपन्यास है जो कि जैनेन्द्र जी द्वारा लिखा गया है। पाजेब कहानी किसकी, इससे जुड़ा पाजेब से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा आता है, एक दो क्वेश्चन, ठीक है। तो पाजेब कहानी जो है वो जैनेन्द्र जी की, याद रखेंगे। पाजेब कहानी की समयावधि क्या है? ठीक है, मतलब कि इसका कब प्रकाशन हुआ था, ठीक है। तो पाजेब कहानी के जो समयावधि है वो है उन्नीस सौ अड़तालीस में रिलीज हुई थी। अगला है पाजेब कहानी में कौन सा पात्र केंद्र में है? ठीक है, यानी कि बीच में है, एक तरीके से बोल सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, बताइए कमेंट सेक्शन में, आप सभी को मालूम है तो, ठीक है। पाजेब कहानी में कौन सा पात्र केंद्र में है?
तो हुए आशुतोष, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे कि पाजेब कहानी में आशुतोष पर क्या चुराने का आरोप लगा था, ठीक है। तो पाजेब कहानी में उसको पाजेब चुराने का आरोप लगा था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पाजेब कहानी किस प्रकार की है? तो पाजेब जो कहानी है, ठीक है, वो मनोवैज्ञानिक टाइप की है, ठीक है, मनोविज्ञान टाइप की है, ठीक है। अगला एक जैनेन्द्र की पहली कहानी है कौन सी इन ऑप्शनों में से? तो जैनेन्द्र जी ने जो सबसे पहले कहानी लिखी थी उसका नाम था खेल, ठीक है, खेल जो कि एक कहानी है और एक विधा भी है, ठीक है, कहानी। और अगला प्रश्न है कि विदेशी पात्रों को केंद्र में रखकर जैनेन्द्र ने कौन सी कहानी लिखी थी, ठीक है। तो उन्होंने लिखी थी, ठीक है, स्पर्धा, बी नंबर सही उत्तर होगा। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन इसलिए हम थोड़ा फास्ट कर रहे हैं वीडियो, और आप थोड़ा अच्छे से समझते चले जाइएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बहुत ही प्रमुख कवि जिनका नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय। अज्ञेय इनका शॉर्टकट नाम है, यानी कि इनको उपाधि मिली है, और इनका पूरा नाम की बात करें तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय है। तो अज्ञेय का काव्य संग्रह, ठीक है, भग्नदूत का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था, ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, चलिए इसके बारे में जानते हैं। उत्तर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, 1933 में, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि, ठीक है, त्रिपथ पथगा कहानी संग्रह के लेखक कौन है, ठीक है। तो त्रिपथगा कहानी संग्रह के जो लेखक हैं, ठीक है, वो हैं अज्ञेय जी, यानी कि सच्चिदानंद हीरानंद जी वात्सल्य अज्ञेय। त्रिपथगा कहानी संग्रह का जो रिलीज है वो किस वर्ष हुई थी? तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे 1931 में। अज्ञेय द्वारा, यानी कि हमारे जो कवि हैं अज्ञेय, इनके द्वारा लिखित, ठीक है, एक रचना है जिसका नाम है स्मृत लेखा। ये किस विधा की रचना है भैया, कौन सी विधा की कहानी है, संस्मरण है, नाटक है, रेखा चित्र है, क्या है? तो ये है स्मृत जो लेखा है संस्मरण टाइप की विधा है, ठीक, मतलब सं, सं, जो संस, मतलब कि ध्यान से सुनेंगे, स्मृत लेखा, ठीक है, एक संस्मरण है, ठीक है, और संस्मरण एक विधा है, आप सभी को मालूम, जैसे कहानी, रेखा चित्र, नाटक विधा होती है, ठीक है। तो ये स्मृत लेखा संस्मरण विधा की रचना है। अगला प्रश्न है कि आत्म, ठीक है, आत्म, आत्मेन पद अज्ञेय की कौन सी विधा है, ठीक है। तो आत्मेन पद जो है वो अज्ञेय जी की याद रखेंगे, वो आलोचना टाइप की विधा है, ठीक है। अज्ञेय द्वारा लिखित अघतन किस विधा की है? तो ध्यान रखेंगे, इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, अघतन की बात हो रही है तो सही उत्तर इसका हो जाएगा आलोचना, ये भी है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अपने अपने अजनबी अज्ञेय की कौन सी विधा है? तो अपने अपने अजनबी, ठीक है, ये जिस विधा की रचना है उसका नाम है उपन्यास, ठीक है। अगला है कि तार सप्तक के संपादक व आयोजक कौन थे इन ऑप्शनों में से? तो तार सप्तक जो कि बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है आपके, चाहे सब्जेक्टिव यानी कि आपका चाहे पेपर लिखित हो या फिर ऑब्जेक्टिव हो, सभी में आता है प्रश्न तार सप्तक से जुड़ा हमेशा, और इसका ध्यान रखेंगे तार सप्तक के संपादक व आयोजक थे अज्ञेय जी, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय जी, ठीक है। अज्ञेय किस तार सप्तक के कवि थे इन ऑप्शनों में से? तो जो अज्ञेय जी थे, ठीक है, वो तार सप्तक के भैया, ठीक है, संपादक या फिर कवि थे। अमर वलरी किसकी रचना है? ठीक है, तो अमा, ठीक है, अमर वलरी जो रचना है वो अज्ञेय जी की है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कोहरी की बात किसकी कहानी है? तो सिंपल सा उत्तर भैया अज्ञेय जी की है। ठीक है, शरणार्थी अज्ञेय की कौन सी विधा है? शरणार्थी इनकी एक रचना है, वो कौन सी विधा की है ये बताना है, ठीक है। तो ये है कहानी विधा की, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि रोज कहानी किसकी है? तो रोज कहानी जो है वो अज्ञेय जी की है, आ नंबर सही उत्तर। रोज कहानी की मुख्य भूमिका में कौन है? तो रोज कहानी की मुख्य भूमिका में जो है वो मालती है, मालती एक पात्र है, यही है, ठीक है। रोज कहानी है एक सामाजिक है, ऐतिहासिक है, क्या है? तो जो जो रोज कहानी वो मनोवैज्ञानिक, ठीक है, मनोवैज्ञानिक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मालती किस कहानी की पात्र है? तो सिंपल सा उत्तर आप सभी जानते हैं, जो मालती है, ठीक है, वो रोज जो कहानी उसी के पात्र है। हिंदी की पहली कहानी कौन कहानी कौन है? ठीक है, इन ऑप्शनों में से तो हिंदी की जो पहली कहानी है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, वो है इंदुमती। ये प्रश्न कई बार परीक्षा में आ चुका है, उस बार भी आने की पूरी उम्मीद है। तो जो हिंदी की पहली कहानी है उसका नाम है इंदुमती, याद रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि यशपाल ठीक है, किस चीज़ के लेखक हैं? ठीक है, या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि यशपाल जी किस टाइप के लेखक हैं, वो मार्क्सवादी लेखक है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये प्रश्न कई बार परीक्षा में भी आ चुका, तो ध्यान देंगे इस पर, ठीक है, कि यशपाल किस टाइप के मतलब के लेखक है, तो मार्क्सवादी हैं। अगला प्रश्न है कि पर्दा किस विधा की रचना है? तो पर्दा जो है वो एक कहानी विधा की रचना, याद रखेंगे। पर्दा किसकी रचना है? तो पर्दा हमारे प्रमुख कवि यशपाल जी की ही रचना है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि भैया पर्दा कहानी के मुख्य पात्र हैं, ठीक है, तो पर्दा कहानी के जो मुख्य पात्र है वो चौधरी पीर बख्श जी हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि अम्र तुम्हारा हुआ, ठीक है, अम्र तुम्हारा हुआ का क्या करेगा, अम्र तुम्हारा खा का क्या करेगा, उसका जो, ठीक है, उसका तो जूती भी नहीं बनेगा, तुम्हारा खाल से तो टाट अच्छा, ये कथन पर्दा कहानी में किसकी है? ठीक है, तो ये खान गब्बर के द्वारा ये पंक्ति या कहानी में ये कथन कहा गया था, याद रखेंगे। यशपाल कथाकार हैं, ठीक है, किस युग के, तो ध्यान रखेंगे यशपाल जी कथाकार हैं, प्रेम चंदोत्तर युगीन कथाकार हैं, ध्यान रखेंगे। यशपाल का जन्म कहाँ हुआ था या फिर कब हुआ था, ऐसा प्रश्न देखने को मिलेगा। तो यशपाल जी का जो जन्म है वो तीन दिसंबर 1903 ईस्वी को हुआ था। पिंजरे की उड़ान किसकी कहानी है? तो यशपाल जी की है। तो इसी तरह आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे और आगे जितने भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे उसके सामने उसका उत्तर लिखा है, जैसे कि विचार संग्रह में संकलित है प्रेमचंद्र के क्या निबंध हैं, तो सही उत्तर देखिए ठीक है यहाँ पर। अगला कि प्रेमचंद्र को प्रेमचंद्र नाम किसने दिया है? ठीक है, तो प्रेमचंद्र जी को प्रेमचंद्र जो नाम दिया है वो दयानारायण निगम ने दिया है, याद रखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। प्रेमचंद्र जी की सम, समय सीमा की अवधि क्या रही है? तो 1880 से लेकर 1936 तक इनकी समय अवधि रही प्रेमचंद्र जी की जी, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रेमचंद्र के जीवन की अंतिम समय की कहानी का स्वर क्या था? तो वो आदर्शवादी था, ध्यान रखेंगे, ध्यान रखेंगे आप सभी, ठीक है। अगला कि गांधी जी के असहयोग आंदोलन में या फिर गांधी जी के असहयोग आंदोलन से जुड़ जाने के बाद प्रेम, प्रेमचंद्र ने क्या किया था? ठीक है, तो सही उत्तर इसका आपको बताना अगर मालूम है तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, सही उत्तर क्या हो जाएगा कमेंट में बताइए, अगर आपको मालूम जरूर बताइएगा, ठीक है, इसका उत्तर आपको मालूम है तो ठीक है। चलिए लिख, लिखना बंद कर दिया था, क्या बताना है आपको, चलिए बताइए, इसका उत्तर बताइए। सभी प्रश्नों का उत्तर मैंने बता दिया, बाकी सभी प्रश्नों का उत्तर उसके सामने टिक भी है, लेकिन इसका उत्तर आपको बताना है। निम्न में से कौन सी रचना प्रेमचंद्र की नहीं है? तो वो सुधार सौ है, ठीक है, बाकी सभी इनकी रचनाएँ हैं, ठीक है, सुधार सौ नहीं है बस, ठीक है। इसी तरह आपको जितने भी प्रश्न आगे देखने को मिलेंगे सारे के सारे प्रश्न के उत्तर उसके सामने लिखें। वीडियो लंबी ना हो इसलिए हम यहाँ पर बार बार आप लोगों का समय ज़्यादा नहीं वेस्ट करना चाहेंगे, या फिर आप लोगों का समय ज़्यादा ख़राब ना हो और समय की बचत हो, ठीक है, इसलिए हम वीडियो को यहीं तक कंटिन्यू करेंगे। बाकी ये जो क्वेश्चन आंसर की पूरी की पूरी पीडीएफ है इसको हम Telegram व्हाट्सअप पे दोनों पे प्रोवाइड करा देंगे। जो छात्र में मैसेज करेंगे तो उनके एग्जाम में हेल्प पूरी हो जाएगी, चाहे आप डीडीयू के छात्र हो या फिर जहाँ पर ऑब्जेक्टिव परीक्षा होने वाली है जिस भी यूनिवर्सिटी में भारत के, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है, मेजर हो या फिर माइनर हो, दोनों के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये पीडीएफ आपको हम Telegram व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, लेकिन इस बात को ध्यान रखेंगे जो छात्र में मैसेज करेंगे उन्हीं को मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे छात्र क्या करते हैं वीडियो को बहुत सारे छात्र यहाँ तक देख ही नहीं रहे हैं, देख ही नहीं रहे, तो मैं क्या बताऊँ। जो छात्र वीडियो को देखते हैं और अच्छे से जो जो मैं आपको बताता हूँ वो आप फॉलो करते हैं तो आपको परीक्षा में ज़रूर सफलता मिलेगी। लेकिन क्या करना आपकी इच्छा, हमारा काम बढ़ाना, आप लोग अगर नहीं पढ़ रहे तो आपकी इच्छा है। बाकी ये पीडीएफ हम आपको टेली व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा रहे हैं, कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर कमेंट करके पूछ लीजिएगा, और हम आपको मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, ओके, थैंक यू.